अल-कायदा असम मॉड्यूल, एनआईए ने दो आतंकवादियों के खिलाफ आरोप पत्र दायर किया। नई दिल्ली। राष्ट्रीय जांच एजेंसी ने आतंक और हिंसा फैलाने की साजिश में असम से संचालित अल-कायदा से जुड़े आतंकवादी समूह के सक्रिय मॉड्यूल के दो सक्रिय सदस्यों के खिलाफ एक पूरक आरोप पत्र दायर किया है। मोहम्मद अकबर अली उर्फ अकबर अली और अबुल कलाम आजाद के रूप में पहचाने गए दो आरोपियों ने अंसारुल्लाह बांग्ला टीम एबीटी के एक सक्रिय आतंकी मॉड्यूल के हिस्से के रूप में आतंकवादी गतिविधियों को भड़काने और बढ़ावा देने के लिए अन्य आरोपियों के साथ साजिश रची थी। प्रतिबंधित आतंकवादी संगठन भारतीय उपमहाद्वीप में अलकायदा। एनआईए ने अपनी जांच में उल्लेख किया है कि वे अल-कायदा और एबीटी को मजबूत करने और युवाओं को आतंकवादी कृत्यों के लिए तैयार करने में लगे हुए थे। अकबर अली और अबुल कलाम आजाद दोनों को इस साल 5 अप्रैल को गिरफ्तार किया गया था और अब उन पर एनआईए द्वारा भारतीय दंड संहिता आईपीसी और गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम की विभिन्न धाराओं के तहत आरोप लगाए गए हैं, जिसने आठ अन्य के खिलाफ मूल आरोप पत्र दायर किया था। पिछले साल अगस्त में आरोपी। एनआईए ने कहा, जांच से यह भी पता चला है कि दोनों आरोपी असम के पड़ोसी जिलों में विभिन्न धार्मिक स्थानों पर एक्यूआईएस की गतिविधियों का विस्तार करने के लिए बैठकें आयोजित करने में सह-साजिशकर्ता थे। आतंकवाद रोधी एजेंसी ने कहा, मॉड्यूल के बांग्लादेशी संचालकों जाकिर उर्फ मेहदी हसन उर्फ अमीनुल इस्लाम, महबुर रहमान उर्फ महबूब आलम उर्फ सुल्तान के सक्रिय मार्गदर्शन में मुसलमानों का कट्टरपंथ और लामबंदी किया जा रहा था। जांच से पता चला कि सैफुल शेखुल हिंद महमदुल हसन जमीउल हुदा इस्लामिक अकादमिक ढकलियापारा मदरसा में एक अरबी शिक्षक और ढकलियापारा मस्जिद में इमाम की आड़ में बड़ी चतुराई से काम कर रहा था। वह सक्रिय रूप से जिहादी में शामिल होने के लिए मुसलमानों को प्रेरित करने और कट्टरपंथी बनाने में लगा हुआ था। केंद्रीय एजेंसी ने कहा, भारत में अल-कायदा और इसके विभिन्न अभिव्यक्तियों वाले संगठनों के लिए आधार बनाने के लिए मॉड्यूल में काम करने के लिए संगठन। मॉड्यूल के बांग्लादेशी संचालकों और अल-कायदा और एबीटी के लिए आतंकवाद को बढ़ावा देने और अपराध करने में शामिल अन्य सदस्यों की तलाश जारी है।